आज की दुनिया में आधार कार्ड सेंटर लेना या फिर आधार कार्ड की फ्रेंचाइजी लेना, आधार सेवा केंद्र लेना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट है। अगर आपको आधार कार्ड की फ्रेंचाइजी या आधार सेवा केंद्र लेने का प्रोसेस पता नहीं है तो आप किसी भी कंडीशन में आधार सेवा केंद्र ओपन नहीं कर सकते, क्योंकि आधार कार्ड सेंटर लेने के लिए बहुत सारे झमेले करने होते हैं और उसके बावजूद ही आपको आधार सेवा केंद्र मिल पाता है। अगर आप एक आधार सेवा केंद्र ले लेते हैं या आधार कार्ड की फ्रेंचाइजी ले लेते हैं तो आप आधार कार्ड से रिलेटेड सारी सर्विसेज कस्टमर को प्रोवाइड करवा सकते हैं, जैसे नया आधार कार्ड बनाना, किसी भी कस्टमर के आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करना, किसी भी कस्टमर के आधार कार्ड में किसी भी प्रकार का करेक्शन करना, जैसे नाम में करेक्शन करना, डेट ऑफ बर्थ में करेक्शन करना, एड्रेस में करेक्शन करना, उसकी बायोमेट्रिक अपडेट करना, फोटो को अपडेट करना। आधार कार्ड की ये सारी सर्विसेज आप कस्टमर को तभी प्रोवाइड करवा सकते हो जब आपके पास आधार सेवा केंद्र हो। इसके अलावा अगर आप आधार सेवा केंद्र ले लेते हो तो आप आधार सेवा केंद्र लेकर एक अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं कि आप आधार सेवा केंद्र किस प्रकार से खोल सकते हैं, आधार सेवा केंद्र खोलने का प्रोसेस क्या है। अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो करते हो आपको 100% आपकी जो लोकेशन है उस वाली लोकेशन में आपको आधार सेवा केंद्र मिल जाएगा। आज के इस वीडियो में जो मैं प्रोसेस आपको बताने वाला हूं, यह जो प्रोसेस है वो सभी स्टेट्स के लिए अवेलेबल है। आप किसी भी स्टेट से, किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो, आप अपनी लोकेशन में आधार सेवा केंद्र खोल सकते हो। अगर आप इस बताए हुए प्रोसेस से आधार सेवा केंद्र के लिए Online Apply करते हो तो यहाँ पर आपको Online Apply करने के बाद बहुत ही Easy Way में आपका आधार सेवा केंद्र ओपन हो जाता है और यहाँ पर आपको कुछ ज्यादा प्रोसेस करने की जरूरत नहीं होती है। अगर आप भी किसी प्रकार की शॉप चलाते हैं, आपके पास किसी प्रकार की दुकान है और आप अपनी दुकान में आधार सेवा केंद्र ओपन करना चाहते हैं या फिर आपकी कोई लोकेशन है, आप उस वाली लोकेशन में आधार कार्ड का काम स्टार्ट करना चाहते हैं, आधार कार्ड की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं, तो किस प्रकार से आप आधार सेवा केंद्र खोल सकते हैं, किस प्रकार से इसके लिए Online Apply कर सकते हैं, तो उसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन की ओर।
Aadhaar centre open करने के लिए, उसके लिए Online Apply करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर अपने मोबाइल फ़ोन में या कंप्यूटर में आपको ओपन करना है और वहां पर आपको गूगल में जाके सर्च करना है यूटीआई। यूटीआई लिखकर आप सर्च करेंगे, उसके बाद आपके सामने जो फर्स्ट नंबर वाली लिंक आएगी U T I T S L dot com, simply आप इस वाली लिंक पर क्लिक करोगे। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करते ही आप इस वाले डैशबोर्ड पर पहुंच जाओगे। आप यहाँ पर देख सकते हो इसका जो इंटरफेस है वो आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। यूटीआई एक कंपनी है जो कंपनी आपको आधार सेवा केंद्र भी प्रोवाइड कर, करती है। इसके अलावा यूटीआई का जो मेन वर्क है वो है पैन कार्ड अलॉट करने का। यूटीआई जो कंपनी है वो पैन कार्ड अलॉट करती है। इसके अलावा यूटीआई कंपनी ने हाल ही में एक सर्विस स्टार्ट की है, उस सर्विस के अकॉर्डिंग आप यूटीआई कंपनी के थ्रू आधार सेवा केंद्र भी स्टार्ट कर सकते हो। यूटीआई कंपनी आधार सेवा केंद्र खोलने का मौका भी देती है।
तो आधार सेवा केंद्र के लिए आपको Online Apply करने के लिए सिंपली इस वाली साइट पर जब आप आओगे तो सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है। जब आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको एक सेक्शन मिलेगा ओवर सर्विसेज का। यहाँ पर आपको कई सारी सर्विसेज मिलेंगी, तो नीचे आपको स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको एक सर्विस दिख जाएगी आधार सर्विसेज का। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आधार सर्विसेज करके एक सर्विस दी गई है। सिंपली आपको क्लिक टू विजिट इस पर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि यहाँ पर अगर आप एक आधार सेवा केंद्र ले लेते हो तो आपको यहाँ पर कौन-कौन सी सर्विसेज दी जाएंगी। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो सर्विस मिलेगी आधार कार्ड से रिलेटेड वो मिलेगी कि आधार एनरोलमेंट एडल्ट और चाइल्ड, मतलब आप यहाँ पर किसी भी कस्टमर का आधार कार्ड, नया आधार कार्ड बना सकते हो, चाहे वह कस्टमर छोटा हो, बड़ा हो या फिर बच्चा हो, किसी का भी आप यहाँ पर नया वाला आधार कार्ड इस वाले वेबसाइट के थ्रू या फिर इस वाले से अगर आप आधार सेवा केंद्र ले लेते हो तो आप यहाँ से आधार कार्ड छोटे बच्चे का या बड़े बच्चे का या बुजुर्ग का, किसी का भी आप यहाँ पर जो आधार कार्ड है वो आप बना सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको आधार कार्ड बनाने के लिए जो चार्ज लगेगा, यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री में किसी का भी आप आधार कार्ड बना सकते हो। यहाँ पर आपको किसी प्रकार का चार्ज नहीं देना है। इसके अलावा यहाँ पर आपको आधार कार्ड अगर आप बनाते हो, अगर आप आधार सेवा केंद्र ले लेते हो और किसी का अगर आप आधार कार्ड बनाते हो तो उससे आप अपने अकॉर्डिंग कितना भी चार्ज ले सकते हो। इसके अलावा जो सेकंड नंबर वाली यहाँ पर आपको आधार कार्ड से रिलेटेड सर्विस मिलती है वो मिलती है mandatory biometric update along with demographic update. मतलब यहाँ पर आपको डेमोग्राफिक अपडेट और मैंडेटरी बायोमेट्रिक अपडेट की भी फैसिलिटी मिलती है। मतलब आप किसी भी कस्टमर का जो डेमोग्राफिक अपडेट है, जैसे नाम चेंज करना हो गया, मोबाइल नंबर चेंज करना हो गया, इसके अलावा जेंडर चेंज करना हो गया, डेट ऑफ बर्थ चेंज करना हो गया, एड्रेस चेंज करना हो गया, ईमेल आईडी चेंज करना हो गया, ये सारे चेंजेज आप यहाँ पर इजीली आधार सेवा केंद्र लेकर कर सकते हो। इसके अलावा जो थर्ड नंबर वाली सर्विस मिलेगी वो मिलेगी फुल बायोमेट्रिक विद और विदाउट डेमोग्राफिक अपडेट। मतलब यहाँ पर आप किसी भी कस्टमर का जो बायोमेट्रिक होती है, जो फिंगरप्रिंट्स होती है, उनको भी आप इस वाले आधार सेवा केंद्र से अपडेट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है only demographic update. Demographic update में यही नाम हो गया, मोबाइल नंबर हो गया, ईमेल आईडी हो गया, जेंडर हो गया, आपका जो भी एड्रेस है एड्रेस हो गया। तो यहाँ पर अगर आप आधार सेवा केंद्र ले लेते हो तो ये कहें कि आधार कार्ड से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं वो सारी सर्विसेज आपको यहाँ पर दी जाती है। जैसे नया आधार कार्ड बनाना, आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक करना, आधार कार्ड में ईमेल आईडी लिंक करना, आधार कार्ड में नाम को चेंज करना, डेट ऑफ बर्थ को चेंज करना, आपका जो एड्रेस है उसको चेंज करना, आपकी लैंग्वेज को चेंज करना, ये सारी चीजें आप आधार सेवा केंद्र लेकर यहां से स्टार्ट कर सकते हो। अब बात करते हैं कि अगर आपको आधार सेवा केंद्र ओपन करना है तो आपको आधार सेवा केंद्र ओपन करने के लिए ऑनलाइन प्रोसेस क्या करना है और किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। तो आधार सेवा केंद्र के लिए आपको Online Apply करने के लिए ऊपर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आधार सर्विसेज का। सिंपली जब आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा आधार सेंटर लोकेटर का, तो सिंपली आप इस पर क्लिक करोगे।
जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने यह वाला आधार सेंटर लोकेटर का एक सर्च बॉक्स आपके सामने आ जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ है Aadhaar all India customer care centre और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है विजिटिंग होवर्स का। मतलब यहाँ पर जो लोकेशन आपको दी गई है, यह वाली जो लोकेशन है वो आपको सबसे पहले यहाँ पर क्या करना है वो बता देता हूं, उसके बाद बात करेंगे हम लोकेशन की। नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है आधार सेंटर लोकेटर का और नीचे आपको ऑप्शन मिलता है फाइंड योर नियरेस्ट सेंटर। तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट सेंटर का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने काफी सारी सिटीज के नाम यहाँ पर आ चुके हैं। तो आपके नजदीक में जो भी सिटी पड़ती है, जैसे आप राजस्थान से हो तो नजदीक में जयपुर सिटी पड़ती है, अगर आप अदर कहीं से भी हो, जैसे आप गुजरात से हो तो आपके सूरत पड़ती है, इसके अलावा राजकोट पड़ती है, पानाजी। तो यहाँ पर जिस भी सिटी आपके नियरेस्ट में पड़ती है, जैसे अगरतला हो गया, अहमदाबाद, बेंगलोर, चेन्नई, दुर्गापुर, गुवाहाटी, हैदराबाद, इंदौर, जयपुर, कोलकाता, मुंबई, नासिक, नवी मुंबई, न्यू दिल्ली, पानाजी, राजकोट और सूरत। यहाँ पर जो भी नियरेस्ट सिटी आपकी पड़ती है वो सिटी आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम यहाँ से जयपुर सिटी सेलेक्ट कर लेते हैं, जयपुर पर हम क्लिक करते हैं तो जयपुर पर क्लिक करते ही हमारे सामने नीचे सेंटर एड्रेस आ गया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें आधार सेंटर ओपन करने के लिए जो यहाँ पर एड्रेस दिया गया है, जैसे हम राजस्थान से हैं, राजस्थान से हैं तो हमारे नियरेस्ट में जो सिटी पड़ती है वो जयपुर पड़ती है, तो जयपुर हमने सेलेक्ट कर लिया है। और जयपुर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमारी जो सिटी हमने सेलेक्ट की है उस सिटी के अंदर उसका जो सेंटर एड्रेस है वो हमें यहां पर दिखा दिया गया है। अब हमें क्या करना है, अगर हमें आधार सेंटर खोलना है, aadharsewakendra हमें चाहिए, आधार कार्ड की फ्रेंचाइजी चाहिए, तो हमें क्या करना है, जो एड्रेस हमें यहाँ पर बताया गया है, आप यहाँ पर अपनी लोकेशन के अनुसार, अपने एरिया के अनुसार यहाँ से अपनी सिटी सिलेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपका स्टेट हो, स्टेट के अकॉर्डिंग आपको अपनी सिटी सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर जो एड्रेस आपको बताया गया है इस वाले एड्रेस पर आपको जाना है। इस वाले एड्रेस पर आपको कब जाना है, यहाँ पर कब जाने के लिए यहाँ पर विजिटिंग हावर्स आप ऊपर देखोगे तो यहाँ पर आपको टाइम बताया गया है कि आपको इस दिन को इतने बजे से लेकर इतने बजे तक आपको यहां पर सेंटर पर पहुंचना है। जैसे अगर आप मंडे को जाते हो, मंडे टू फ्राइडे, मतलब सोमवार से लेकर और शुक्रवार तक अगर आप जाते हो इस वाले सेंटर पर, तो आपको साढ़े नौ बजे से पहले, सॉरी साढ़े नौ बजे के बाद और पांच बजे से पहले पहुंचना है। मतलब साढ़े नौ बजे से लेकर पांच बजे तक यहां पर दिन के टाइम यहां पर जो ये ऑफिस है ये यहां पर खुला रहता है, जो कि आपको आधार सेंटर प्रोवाइड करवाता है। इसके अलावा सोमवार से शुक्रवार तक की बात हो गई साढ़े नौ से पांच बजे तक, और सैटरडे की बात हो गई, मतलब शनिवार को अगर आप जाना चाहते हो इस वाले एड्रेस पर, तो यहां पर शनिवार को आपको साढ़े नौ बजे से लेकर तीन बजे तक ही यहां पर ऑफिस खुला रहता है। आपको साढ़े नौ बजे से लेकर तीन बजे के बीच में ही आपको यहां पर एड्रेस पर जाना है।
और जब आप एड्रेस पर चले जाते हो, एड्रेस पर जाने के बाद आपको आधार सेवा केंद्र लेने के लिए आपके पास जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपको अपने साथ ले जाने होते हैं। जिसे अगर आप एक आधार सेवा केंद्र लेना चाहते हो तो आपके पास आधार का जो ऑपरेटर सुपरवाइजर NSEIT वाला सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा जो आपका आधार कार्ड है, आपका पैन कार्ड है, आप जहां पर लोकेशन, जिस लोकेशन में आधार सेवा केंद्र खोलना चाहते हो उस वाली लोकेशन का कंप्लीट एड्रेस वगैरह, आपकी फोटो वगैरह आपको यहाँ पर साथ लेके जानी है। यहाँ पर जब आप जाओगे इस वाले एड्रेस पर तो आधार सेवा केंद्र लेने के लिए जो यहाँ पर कुछ प्रोसेस होती है, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, वो आपसे करवाएंगे या फिर जो भी इनका प्रोसेस होगा लेने के लिए कि आपको कितना टाइम लगेगा या फिर आपको लेने के लिए क्या-क्या प्रोसेस करनी होगी, यहाँ पर आपको कौन-कौन से फुल डॉक्यूमेंट्स आपको देने होंगे, वो सारी चीजें यहाँ पर सेंटर जाने के बाद वो आपसे क्लियर कर देंगे। और सारी चीजें उन्हें देने के बाद, रजिस्ट्रेशन करने के बाद वो आपको बता देंगे कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है, आधार सेवा केंद्र अगर आप खोलना चाहते हो तो आपका जो आधार सेवा केंद्र है वो खुल जाएगा या फिर आपको खोलने के लिए ये ये चीजें करनी पड़ेगी। जो भी चीजें वो आपको बता देते हैं, जो भी प्रोसेस वो आपको बताते हैं, वो प्रोसेस आपको फॉलो करना है। और प्रोसेस फॉलो करने के बाद 100% आपका जो आधार सेवा केंद्र है, आपकी जो आधार कार्ड की फ्रेंचाइजी है वो यहां पर स्टार्ट कर दी जाती है। क्योंकि UTI PAN card centre, PAN card centre भी देती है, पैन कार्ड बनाने के लिए काम भी देती है, पैन कार्ड अलॉट भी करती है। इसके अलावा यूटीआई जो कंपनी है वो आधार कार्ड सेंटर भी देती है, क्योंकि आधार कार्ड के जो सेंटर हैं वो काफी सारी कंपनीज देती हैं, लेकिन उन्हीं कंपनी में से एक ट्रस्टेबल कंपनी है वो है यूटीआई, क्योंकि यूटीआई बहुत काफी सालों से चल रही है और ये बिल्कुल ट्रस्टेबल कंपनी है, ये कभी भी किसी के साथ फ्रॉड नहीं करती है। यहाँ पर आपको 100% अगर आप ये प्रोसेस फॉलो करते हो तो आपको आपका जो आधार सेवा केंद्र है वो आपको मिल जाता है। और जब आपको आपका आधार सेवा केंद्र मिल जाए उसके बाद आपको आपकी किट मिल जाती है, आपका आईडी पासवर्ड मिल जाता है। उसके बाद आप लॉगिन करके आपका आईडी पासवर्ड डाल के और उसके बाद सारी सर्विसेज जो मैंने आपको बताई यहाँ पर, वो सारी सर्विसेज आप कस्टमर को प्रोवाइड करवा सकते हो और आधार सेवा केंद्र खोलकर आप एक अच्छी खासी कमाई कर सकते हो। तो आधार सेवा केंद्र खोलने के लिए आपको किस प्रकार से ऑनलाइन प्रोसेस करना होता है वो मैंने आपको कंप्लीट समझा दिया है। यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का यूटीआई की तरफ से आधार सेवा केंद्र खोलने के लिए ऑनलाइन प्रोसेस नहीं है। अगर आपको आधार सेवा केंद्र चाहिए यूटीआई कंपनी की तरफ से तो आपको यहां पर अपनी सिटी सेलेक्ट करनी है और सिटी में जो एड्रेस आता है उस वाले एड्रेस पर आपको जाना होता है, अपने जरूरी डॉक्यूमेंट्स आपको साथ ले जाने होते हैं। अगर आपके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है, पहले आप ट्राई करना चाहते हो कि यहां पर प्रोसेस किस प्रकार से होगा, तो डायरेक्ट भी आप यहां पर विजिट कर सकते हो और पूछ सकते हो कि सर मैं आधार सेवा केंद्र लेना चाहता हूं, इसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मेरे पास होना चाहिए, वो सारी चीजें आपको बता देते हैं। उसके बाद सारी चीजें कंप्लीट करके आप उन्हें देंगे तो वो आपको 100% आपकी सिटी में आधार सेवा केंद्र ओपन करवा देंगे।
तो aadhaar seva kendra open किस प्रकार से होता है, इसके लिए किस प्रकार से अप्लाई करना होता है, इसका प्रोसीजर क्या है, वो मैंने आपको कंप्लीट समझा दिया है। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा अगर आपको aadhaar seva kendra open करने में किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है या फिर आपका कोई अदर टेक रिलेटेड इश्यू है और आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो उसके लिए डायरेक्ट आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में Instagram और Telegram का लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर डायरेक्ट आप हमें Instagram और Telegram पर मैसेज कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमें वहां पर डायरेक्ट मैसेज करता है हम उनका 100% रिप्लाई देने की कोशिश करते हैं।